नमस्कार साथियों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Exam Drishti पर। मेरा नाम है मंगेश कुमार और साथियों आज हम लोग जो है डिस्कस करेंगे आज के most important current affair. Date है आज की 24 अगस्त 2022। तो सबसे पहले इस शानदार सेशन में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है साथियों। जल्दी से सेशन को आप लोग शेयर कर देंगे अपने सभी यार दोस्तों के साथ में, भाई बंधुओं के साथ में। देखिए सेशन को जरूर शेयर करिएगा साथियों। यहाँ पर क्लास बहुत शानदार होने वाली है साथियों, बहुत ही सेशन बहुत ज़बरदस्त होने वाला है आप लोगों के लिए। आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही शानदार कंटेंट तैयार किया गया है। तो जल्दी से सेशन को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए सेशन को। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए साथियों, हम सबसे पहले अपनी सुर्खियों की बात करते हैं, बाकी सेशन को फिर जो है आगे स्टार्ट करते हैं। क्लियर? तो जल्दी से आप लोग सेशन को सबसे पहले शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग जुड़ जाएं। हम लोग उनका वेट कर लेते हैं एक सेकंड के लिए ताकि वो सभी लोग जुड़ जाएं, फिर आगे बढ़ेंगे। तब तक हम लोग सुर्खियों को देख लेते हैं। क्लियर दोस्तों? देखिए, विश्व जल सप्ताह 2022 का आयोजन 23 अगस्त से 1 सितंबर तक किया जा रहा है। विश्व जल सप्ताह 2022 का आयोजन। Trans Asia biomedicals monkey pox की जांच करने के लिए आरटीपीसीआर स्वदेशी पहली स्वदेशी किट करी गई विकसित। पराग्वे में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने महात्मा गांधी की एक आवक्ष प्रतिमा का किया अनावरण। अमेरिका द्वारा 2024 में लॉन्च किया जाएगा आर्टेमिस 3 मून मिशन। हाल ही में बिहार को मिला मिथिला मखाने का जीआई टैग। कनाडा के द्वारा की जा रही है पैंसठवें राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन की मेजबानी। उत्तराखंड में स्थापित होगी भारत की पहली अंतरिक्ष वेधशाला। उत्तर प्रदेश में बनाई जाएगी भारत की पहली शिक्षा टाउनशिप। उल्ची फ्रीडम शील्ड युद्ध अभ्यास अमेरिका और दक्षिण कोरिया के बीच हुआ शुरू। पुणे में किया गया भारत की पहली हाइड्रोजन ईंधन सेल बस का शुभारंभ। ये तो थी साथियों आज की सुर्खियां। ये हैं हमारे कोर्सेज, स्मार्ट कोर्सेज जो अवेलेबल हैं एप्लीकेशन पर, Exam Drishti के एप्लीकेशन पर, Exam Drishti पर ये स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल हैं साथियों। अगर आप लोग यूपीपीसीएस 2023 की या उससे आगे की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए missionsdm बहुत बहुत ज़्यादा रिलीवेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है साथियों। यहाँ पर आप लोगों के लिए कॉम्प्रिहेंसिवली तैयारी कराई जाएगी प्रीलिम्स की, मेंस की और इंटरव्यू की, यानी कि तीनों फेजेस की आप लोगों को बहुत ही बेहतरीन तरीके से तैयारी कराई जाएगी।
और प्रीलिम्स में भी साथियों, प्रीलिम्स में जो पेपर वन, पेपर टू दोनों ही पेपर्स की तैयारी आप लोगों को बहुत ही एक्सपर्ट फैकल्टीज़ के द्वारा कराई जाएगी। साथ ही अगर हम मेंस की बात करें दोस्तों तो मेंस में भी G S one, G S two, G S three, G S four इन सभी की तैयारी कराई जाएगी। जनरल हिंदी की तैयारी आप लोगों को बहुत ही बेहतरीन तरीके से कराई जाएगी और इसके अलावा आप लोगों को मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी कराई जाएगी। तो गाइज अभी जो है इस पर 77% का ऑफ चल रहा है, 77% का ये जो आप लोगों को डिस्काउंट मिल रहा है और डिस्काउंट के लिए आप लोगों को कोड यूज करना है E D four double zero. Clear, याद रखना है E D four double zero, ये वाला कोड आप लोगों को यूज करना है। और दूसरा जो हमारा बैच है साथियों वो है समर्पण बैच। अगर आप आर ओ ए आर ओ की तैयारी कर रहे हैं, चाहे 2022-23 के लिए चाहे उससे आगे के लिए भी, तो ये समर्पण बैच बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आपको आर ओ और ए आर ओ की प्री और मेंस दोनों ही फेजेस की बहुत ही बेहतरीन तरीके से तैयारी कराई जाएगी एक्सपर्ट फैकल्टीज के द्वारा। 300 घंटे का स्मार्ट कार्यक्रम आप लोगों के लिए प्लान किया गया, ऑर्गेनाइज किया गया है, प्रिपेयर किया गया है। प्रतिदिन दो लाइव क्लासेज, रिकॉर्डेड क्लासेज ये सभी मिलेंगी। क्लास नोट्स आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे और इसके अलावा पीडीएफ फॉर्म में आपको नोट्स दिए जाएंगे। और जो माध्यम होगा इन दोनों ही कोर्सेज का, यानी कि आप चाहे हिंदी मीडियम से हो या फिर इंग्लिश मीडियम से हो, क्लियर, दोनों ही बैचेस मतलब दोनों ही लैंग्वेजेस में आप लोगों को तैयारी कराई जाएगी और इसके अलावा साप्ताहिक मूल्यांकन भी कराया जाएगा। अब अगर बात करें इन बैचेस की तो देखो ये जो बैच है साथियों 5 सितंबर से ये बैच शुरू हो रहे हैं और जो डिस्काउंट है वो हमेशा के लिए नहीं है, आप लोगों को याद रखना है जो डिस्काउंट है वो केवल 31 अगस्त तक ही अवेलेबल है और डिस्काउंट भी तभी मिल पाएगा साथियों जब आप E D four double zero ये वाला जो कोड है, ये वाला जो कोड आप लोग लगाएंगे तो तब आपको डिस्काउंट मिलेगा। और अधिक जानकारी के लिए आप लोग हमारे इन नंबर्स पर भी कॉल कर सकते हैं। नंबर है हमारा seven zero triple one two seven double two six. Clear, तो इस नंबर पर कॉल करके आप लोग काउंसलिंग, काउंसलिंग ले सकते हैं फ्री और यहाँ पर आप लोगों को ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। इसके अलावा साथियों हमारा जो एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एप्लीकेशन की लिंक अवेलेबल है। और इसके साथ में यहीं पर एक कोर्सेज वगैरह, प्रीवियस ईयर के पेपर्स, ये सभी आपको एप्लीकेशन पर मिलेंगे, तो एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। आप कोर्स लें ना लें, लेकिन एप्लीकेशन तो जरूर ही डाउनलोड कर लीजिए, वो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। क्लियर दोस्तों? और मैं चाहूँगा आप लोग जो है इस कोर्सेज को अगर तैयारी कर रहे हो तो ये कोर्स आप लोग जरूर खरीदें। E D four double zero आपको कोड लगाना है। और पीडीएफ की बात करें साथियों तो पीडीएफ जो हमारे telegram चैनल पर पीडीएफ मिल जाएगी, तो जो है आप लोगों को telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना है। चलिए अब शुरुआत करते हैं, जल्दी से सेशन को शेयर कर दीजिए आप लोग। देखिए विश्व जल सप्ताह 2022 का आयोजन कब से कब तक किया जा रहा है? तो गाइज ये किया जा रहा है 23 अगस्त से 1 सितंबर के बीच में। ये, ये एक सप्ताह जो है विश्व जल सप्ताह इसका आयोजन किया जा रहा है, वर्ल्ड वाटर वीक, ठीक है, ये ध्यान रखना है आप लोगों को। इसका जो उद्देश्य है साथियों वो यही है कि जो वैश्विक जल के मुद्दे हैं, अंतर्राष्ट्रीय विकास से संबंधित चिंताओं को दूर करने के लिए 1991 में इसकी शुरुआत करी गई थी और एक वार्षिक कार्यक्रम है, आप लोगों को याद रखना है। इस बार की जो थीम है वो क्या है साथियों, इस बार की यानी कि 2022 की जो थीम है वो है seeing the unseen the value of water. मतलब यह है कि जो अनसीन है, जो हमें दिखाई नहीं दे रहा है, यानी ग्राउंड के नीचे का वाटर है, उसको देखें, और द वैल्यू ऑफ वाटर, जो जल है, जल दिन प्रतिदिन कम होता जा रहा है, लोगों के पास में पीने के लिए पानी नहीं है, तो इस जो हमारे वाटर की जो वैल्यू है उसको ध्यान में रख करके आप लोग यूज करें, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, जो वाटर क्राइसिस बहुत तेजी से जो है आगे फैलती जा रही है पूरे विश्व में, तो आप लोगों को याद रखना विश्व जल सप्ताह 2022 का आयोजन कब से कब तक, 23 अगस्त से शुरू हुआ है ये, कल से ही, और 1 सितंबर तक इसका आयोजन किया जाएगा, आप लोगों को याद रखना। पहली बार 1991 में स्टॉकहोम में अंतर्राष्ट्रीय जल संस्थान द्वारा इसको आयोजित किया गया था और अब ये वार्षिक कार्यक्रम है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट सवाल है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से साथियों वो है कि स्वच्छता पखवाड़ा का आयोजन कब से कब तक किया जा रहा है। तो गाइस स्वच्छता पखवाड़ा का आयोजन जो है वो 16 से 31 अगस्त 2022 के बीच में ये किया जा रहा है, आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट दास व्यापार और उसके उन्मूलन के स्मरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस यानी कि international day for the remembrance of the slave trade and its abolition, साथियों ये 23 अगस्त को सेलिब्रेट किया जाता है, मतलब मनाया जाता है, आप लोगों को याद रखना है। 23 जनवरी को पराक्रम दिवस मनाया जाता है। 24 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस या राष्ट्रीय बालिका दिवस, दोनों ही दिवस मनाए जाते हैं, आप लोगों को याद रखना है। और बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है साथियों, क्लियर। नेक्स्ट है 13 फरवरी, 13 फरवरी को साथियों विश्व रेडियो दिवस और विश्व महिला दिवस मनाया जाता है। 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, 22 मार्च को विश्व जल दिवस और बिहार दिवस के रूप में मनाया जाता है। 24 मार्च को विश्व क्षय रोग यानी कि टीबी डे कब मनाया जाता है, 24 मार्च को। तो साथियों आप लोगों को याद रखना ये सारी बातें। चलते हैं आगे। नेक्स्ट है, हाल ही में मंकी पॉक्स की जांच करने के लिए पहला स्वदेशी निर्मित आरटीपीसीआर जो किट विकसित करी गई है, ये किसके द्वारा विकसित की है? क्लियर, आप लोगों को बताना है कि किस कंपनी के द्वारा ये किट विकसित की है। तो गाइज ये की है ट्रांस एशिया बायोमेडिकल्स के द्वारा, ये ट्रांस एशिया बायोमेडिकल्स के द्वारा विकसित की गई। और ध्यान रखना आप लोगों को आरटीपीसीआर किट जो है ये स्वदेशी है, देश में ही इसको विकसित किया गया है, अगर और पहली है ये, ठीक है। और मंकी पॉक्स की बात करें तो साथियों मंकी पॉक्स जो है बहुत तेजी से फैल रहा है पूरे विश्व में, भारत में भी कई केस सामने आ चुके हैं। पहला केस केरल में सामने आया था, क्लियर। मंकी पॉक्स की जांच करने के लिए अभी आरटीपीसीआर किट विकसित कर दी गई है। आंध्र प्रदेश के मेडटेक जोन में इसको अभी हाल ही में पेश किया गया है। और किसके द्वारा विकसित किया है ये नाम, आप कंपनी का नाम ये जरूर याद रखना, ये है ट्रांस एशिया बायोमेडिकल्स।
क्लियर? और इसको प्रधान जो वैज्ञानिक सलाहकार हैं हमारे अजय कुमार सूद, इन्होंने लॉन्च किया है। क्लियर? बेहद संवेदनशील किट है ये और इस्तेमाल करने में बहुत ही आसान है, कोई भी इसको इजीली इस्तेमाल कर सकता है। क्लियर? चलते हैं आगे, मंकी पॉक्स के बारे में बात करें गाइस, तो मंकी पॉक्स क्या एक जूनोटिक वायरल डिसीज है। जूनोटिक बीमारी ऐसी बीमारियां होती हैं साथियों जो कि जानवरों से इंसानों में फैलती हैं। क्लियर? और अगर इसके सिम्टम्स की बात करें हम तो फीवर आता है इसमें, हेडेक होने लगता है, मसल एक होने लगता है और बैक यानी कि बैक पेन होने लगता है, चिल्स और लिम्फ नोड में स्वेलन सूजन आ जाती है, रैशेज हो जाने लगते हैं पूरी बॉडी पर, छाले छाले से बन जाते हैं जैसे कि चेचक में हो जाते हैं। क्लियर? और इसके अलावा फेस पर, बॉडी पर, पूरी बॉडी पर ये छाले हो जाते हैं। तो ये मंकी पॉक्स के बारे में पहली बार 1950 के दशक में बंदरों के एक समूह में ये पाया गया था वायरस। उसके बाद में साथियों 1958 में डेनमार्क के कोपेनहेगन में बंदरों पर एक रिसर्च की गई थी और तब ये इसका आउटब्रेक हुआ था। बाद में देन इसका नाम मंकी पॉक्स रखा गया था क्योंकि इसका जो सबसे पहले ये वायरस मंकीज में पाया गया था, बंदरों में पाया गया था, इसीलिए इसका नाम मंकी पॉक्स रखा गया। अगर पहले मानव केस की बात करें तो ये 1970 में पहला ह्यूमन केस इसका सामने आया था। कुछ इंपॉर्टेंट सवालों की अगर बात करें साथियों तो देखिए हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने किस वायरस के वेरिएंट को क्लैड वन, क्लैड टू ए और क्लैड टू बी नाम दिया गया? तो गाइज ये दिया गया मंकी पॉक्स। अलग अलग देशों में अफ्रीका के में जो ये वेरिएंट आए हैं उनके नाम दिए गए हैं, आप लोगों को याद रखना। ये पूछा जा सकता है आपसे सवाल कि clade one, clade two A, clade two B क्या है, तो ये मंकी पॉक्स के वेरिएंट हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में लंपी रोग के निदान के लिए कौन सी वैक्सीन विकसित की गई है? ये की गई है प्रोवैक। नेक्स्ट है एलिसा। ये जो एलिसा टेस्ट है साथियों ये किससे संबंधित है, ये किस रोग की जांच के लिए किया जाता है एलिसा टेस्ट? तो ध्यान रखना एलिसा जो टेस्ट है साथियों वो एड्स की जांच के लिए किया जाता है। इसकी फुल फॉर्म है acquired immuno deficiency syndrome. Clear? V K Paul समिति हाल ही में न्यूज में थी, हमने डिस्कस भी किया था बहुत ही अच्छे से। तो ये किससे संबंधित है? देखिए मंकी पॉक्स की रोकथाम करने के लिए इससे संबंधित निदान, उपाय ये सभी सुझाने के लिए एक टास्क फोर्स का गठन किया केंद्र सरकार ने और इसकी जो अध्यक्षता यानी कि ये वीके पॉल जो कि नीति आयोग के एक सदस्य हैं, इनकी अध्यक्षता में ये समिति का गठन किया गया। आप लोगों को याद रखना है। Clear guys? नेक्स्ट जो सवाल है हमारा वो है साथियों कि मंकी पॉक्स का भारत में पहला मामला कहां पर आया? केरल में। क्लियर गाइज? मंकी पॉक्स का भारत में पहला मामला केरल में सामने आया, आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट है फादर ऑफ इम्यूनोलॉजी किसे कहा जाता है? यह कहा जाता है गाइज एडवर्ड जेनर को। आप लोगों को याद रखना, केमिस्ट्री का बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, हमेशा पूछा जाता है बहुत बारी एग्जाम में कि फादर ऑफ इम्यूनोलॉजी किसे कहा जाता है? यह कहा जाता है गाइज एडवर्ड जेनर को। क्लियर? चलिए नेक्स्ट हम बढ़ते हैं आगे और नेक्स्ट जो सवाल है हमारा वो है कि हाल ही में किस देश में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने महात्मा गांधी की एक आवक्ष प्रतिमा का अनावरण किया? देखिए हमारे जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, यहां पर आप इनको देख सकते हैं, अभी ये विदेशी दौरे पर हैं और तीन देशों के दौरे पर गए हुए हैं ये दक्षिण अमेरिका में। क्लियर? और यहीं पर इन्होंने दक्षिण अमेरिका का एक देश है साथियों पराग्वे, लैंडलॉक कंट्री है। ये दक्षिण अमेरिका के इस देश में इन्होंने, हमारे जो विदेश मंत्री उन्होंने महात्मा गांधी की आवाक्ष प्रतिमा यहाँ पर आप देख सकते हैं, आवाक्ष प्रतिमा का अनावरण किया गया। आप लोगों को याद रखना है कहां पर, पराग्वे में। इनके बारे में और बात करें हम लोग तो देखिए इन्होंने यहीं पर एक जो 2000 जनवरी 2022 में कार्य करना शुरू किया था भारतीय दूतावास, उस दूतावास का भी उद्घाटन किया है इन्होंने, दूतावास के परिसर का। इसके अलावा हमारे जो विदेश मंत्री हैं यहाँ पर एक ऐतिहासिक स्थान है कासा डीला इंडिपेंडेंसिया, इसकी भी यात्रा की थी। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? ये इंपॉर्टेंट इसलिए साथियों, यहाँ पर दो सदी से भी अधिक समय पहले दक्षिण अमेरिकी देश पराग्वे को आज़ादी दिलाने के लिए आंदोलन शुरू हुआ था। तो यहाँ कर भी ये एक तरह से, चूंकि गांधी जी ने भी आंदोलन शुरू किया था तो उसकी स्मृति में ये ध्यान तो आप लोगों को याद रखना है। कासा डीला इंडिपेंडेंसिया कहाँ पर है? ये पराग्वे में है। ये इस करके सवाल ऐसा पूछा जा सकता है सवाल कि ये कहाँ पर है। नेक्स्ट है कि विदेश मंत्री एस जयशंकर कब से कब तक है? ये 22 से 27 अगस्त तक विदेशी दौरे पर है। कहां कहां पर? ब्राजील, पराग्वे, अर्जेंटीना, इन तीन देशों की यात्रा पर हैं। और इनके द्वारा अब देखो जैसे यात्रा करते हैं, विदेशी यात्रा पर जाते हैं ये, तो चाहे प्रधानमंत्री हो चाहे कोई और मंत्री हो, तो अपने समकक्षों से साथ मुलाकात करते हैं, द्विपक्षीय संबंधों को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न एग्रीमेंट करते हैं। तो इसी तरह की ये मुलाकातें हैं, आप लोगों को याद रखना है। ये है साथियों दक्षिण अमेरिका का मैप, यहाँ पर ब्राजील है, ये दक्षिण अमेरिका के देश है। इन दो देशों के नाम आप लोगों को याद रखना है, बोलीविया, ये पराग्वे। और यहाँ पर आप छोटे सी ये देख रहे होंगे ये झील, ये कौन सी झील है? तो साथियों ये है टिटिकाका झील। टिटिकाका झील साथियों पेरी, पेरू और बोलीविया के बाउंड्री पे आप लोग याद रखना। यहां पर एंडीज पर्वतमाला है, क्लियर। और एंडीज पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी जल्दी से बताइए आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में। आगे चलते हैं, डिस्कस कर लेते हैं दक्षिण अमेरिका के बारे में। बात हो रही है तो इंपॉर्टेंट सवाल मैंने दक्षिण अमेरिका के बारे में ही डाले हैं। अमेजॉन वनों का अधिकांश भाग किस देश में है? ब्राजील में। ब्राजील में कॉफी के बागानों को किस नाम से जाना जाता है? तो गाइज ये जाना था, ये फेजेंडा के नाम से जाने जाते हैं। क्लियर, आप लोगों को याद रखना है किसके नाम से? फेजेंडा के नाम से। जो यहां पर ब्राजील कहां है? ये ब्राजील है। यहां पर जो कॉफी के बागान है साथियों ये फेजेंडा के नाम से जाने जाते हैं। ये वेनेजुएला यहीं पर है, आप लोगों को याद रखना है। गुयाना, सूरीनाम, फ्रेंच गुयाना, ये सभी देश हैं। उरुग्वे ये रहा, अर्जेंटीना यहां पर है, पंपास घास के मैदान वगैरह। क्लियर। तो चलिए अब देखो नेक्स्ट है विश्व की सबसे लंबी नदी, ये है अमेजॉन नदी। अमेजॉन नदी विश्व की सबसे लंबी नदी और ये यहीं से बहती है, इधर से कहां से, यहां से होकर के ये ऐसे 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 बहती है, ठीक है। नेक्स्ट है विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला। तो गाइज जो विश्व की पर्वत सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है वो है एंडीज। एंडीज पर्वतमाला जो यहाँ पर है, ये मैंने अभी आपको दिखाया, यहाँ तक ये फैली हुई है। विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है, पूरे चिली में फैली हुई है, आप लोगों को याद रखना। एकांकागुआ इसी की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है, आप लोगों को याद रखना है। क्लियर। दक्षिण अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी यह है एकांकागुआ। और ब्राजील में सवाना घास के मैदानों को क्या कहा जाता है? कैंपोस कहा जाता है। यहां पर ये जो है, यहां ब्राजील ये है और यहां पर जो घास के मैदान है उनको कैंपोस कहा जाता है, आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट है अर्जेंटीना में जो घास के मैदान है उनको कहा जाता है पंपास। दक्षिण अफ्रीका में वेल्ड्स बोला जाता है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स बोला जाता है, घास के मैदानों को क्या बोला जाता है? डाउन्स। इसके अलावा प्रेयरी कहाँ बोला जाता है? उत्तरी अमेरिका में। स्टेपीज कहाँ बोला जाता है? एशिया में। क्लियर? तो ये सारी चीजें आप लोगों को याद रखना है। चलते हैं आगे। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है वो है, चर्चा में रहा आर्टेमिस 3 मिशन किस देश का मून मिशन है? ये एक चंद्र मिशन है साथियों। नासा कहाँ की ये एस्ट्रोलॉजिकल एजेंसी है? ये है अमेरिका की। तो अमेरिका की जो अंतरिक्ष एजेंसी है नासा, इन्होंने अभी घोषणा करी है कि हम जो है आर्टेमिस मिशन पर पूरी तरह काम हम लोग कर रहे हैं और 2024 तक हम लोग आर्टेमिस मिशन को लॉन्च कर देंगे चंद्रमा के लिए। ये इंपॉर्टेंट किस लिए? इंपॉर्टेंट इसलिए है गाइज ये क्योंकि पहली बार इस मिशन से महिला यात्री को भी भेजा जाएगा जो कि चंद्रमा पर लैंडिंग करेगी। तो आप लोगों को याद रखना है, मिशन में पहली बार महिला स्पेस यात्री भी इसमें शामिल किया गया है। और इससे पहले उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर कई अपोलो, अपोलो मिशन चांद पर भेजे गए थे, लेकिन उसमें महिला नहीं भेजी गई थी, पुरुष यात्री ही गए थे। आप लोगों को याद रखना है। तो आर्टेमिस जो मिशन है, आर्टेमिस प्रोग्राम के तहत आर्टेमिस 3 ये जो मून मिशन है, पहली बार महिला भी यहाँ पर स्पेस यात्री शामिल है। और चंद्रमा पर वैज्ञानिकों को उतारने के लिए अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी ने चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव पर, कहां पर ध्यान रखना, ये दक्षिणी ध्रुव पर उतरेगा और यहां पर 13 संभावित लैंडिंग साइटों की भी पहचान की है और इन 13 जो संभावित लैंडिंग साइट हैं इनमें से किसी एक पर इसको उतारा जाएगा। तो आप लोगों को याद रखना है कब, 2024 में। और किसका मिशन है ये? नासा का मिशन। ये सारी बातें हम लोगों ने इस आर्टेमिस 3 मिशन के बारे में बात करी, डिस्कस किया। इसके बारे में यहां पर देख सकते हैं आप लोग, ये है उत्तरी अमेरिका का मैप और यहां पर है USA, USA United States of America, और इसमें 50 स्टेट्स हैं इसके। क्लियर? यहां पर आप गल्फ ऑफ अमेरिका, ये जो कैलिफोर्निया देख सकते हैं, ये मैक्सिको है, ठीक है, और ये है कनाडा, कनाडा देश है। यहां पर हडसन बे है, इधर ग्रेट लेक्स क्षेत्र यहीं पर है जिसमें 5 ये लेक महत्वपूर्ण लेक शामिल हैं साथियों, जिसमें सुपीरियर, मिशिगन, ह्यूरॉन, ईरी और ओंटारियो, ये 5 झीलों के नाम आप लोगों को याद रखना है। सुपीरियर क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। क्लियर? यहां पर आप ये गल्फ ऑफ अलास्का देख रहे हैं, ये, ये जो है अमेरिका का ही पार्ट है अलास्का। क्लियर? और इसके अलावा कुछ और बातें, ये बरमूडा ट्रायंगल आपने नाम सुना होगा, बरमूडा ट्रायंगल का आपने नाम सुना है, है ना, ये यहीं पर है, अटलांटिक ओशन में बरमूडा ट्रायंगल यहां पर है, बहामास ये है, ठीक है। तो ये कैरिबियन सी है, आप लोगों को याद रखना। नॉर्थ अमेरिका का मैप हमने रीड किया। अब हम लोग आगे चलते हैं साथियों, बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट सवालों की। देखिए, हाल ही में किस देश ने अपना पहला चंद्र मिशन दनूरी मिशन लॉन्च किया है? तो साथियों ये किया है दक्षिण कोरिया के द्वारा। किसके द्वारा? दक्षिण कोरिया के द्वारा ये मिशन लॉन्च किया गया, आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट है, इसरो द्वारा चंद्रयान 1 भेजा गया P S L V C eleven के द्वारा। साथियों आप लोगों को याद रखना है, इसरो के द्वारा चंद्रयान 1 कौन से रॉकेट के द्वारा भेजा गया था? P S L V सी इलेवन के द्वारा, और कब भेजा गया था? 2008 में। सफल रहा था ये, है ना, ये जो पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है ये। चंद्रयान टू जो भेजा गया था साथियों, ये सफल नहीं रहा। इसको भेजा गया था G S L V M K three M one rocket से भेजा गया था, आप लोगों को याद रखना है। क्लियर सारी बातें। नेक्स्ट आगे चलते हैं, नूरी उपग्रह किस देश द्वारा लॉन्च किया गया है? तो गाइज ये लॉन्च किया गया है दक्षिण कोरिया के द्वारा, आप लोगों को याद रखना। नूरी उपग्रह का नाम भी लॉन्च, मतलब नाम याद रखना है आप लोगों को। दनूरी मिशन भी याद रखना है, पहला चंद्र मिशन है दनूरी दक्षिण कोरिया का। क्लियर। और नेक्स्ट जो हमारा इंपॉर्टेंट सवाल है वो स्काईलाइट। स्काईलाइट देखिए हाल ही में न्यूज में था ये उपग्रह संचार अभ्यास, ये इसरो के द्वारा, हमारी मतलब भारतीय सेना के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। और इसका जो उद्देश्य था साथियों वो था कि जो भारतीय सेना के सैटेलाइट्स हैं जो घूम रहे हैं पृथ्वी के चारों ओर चक्कर काट रहे हैं, जो भारतीय सेना को इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन प्रदान करते हैं, उनके बारे में टेस्टिंग करना था कि क्या ये सही से काम कर रहे हैं या अभी नहीं कर रहे हैं। क्लियर सारी बातें। चलिए नेक्स्ट है ईओएस। हाल ही में ई ओ एस टू और आज़ादी सेट उपग्रह इसरो के द्वारा लॉन्च किए गए हैं। तो आपसे पूछा है कि ये कौन से सैटेलाइट मतलब लॉन्च व्हीकल से लॉन्च किए गए थे। तो गाइज ये किए गए थे एस एस एल वी के द्वारा, यानी कि स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल से इनको लॉन्च किया गया, ई ओ एस टू और आज़ादी सेट। इनका नाम आप लोगों को याद रखना है। तो गाइज ये हमने डिस्कस किया महत्वपूर्ण सवालों के बारे में। अब आगे चलते हैं और नेक्स्ट जो हमारा सवाल है वो है कि हाल ही में मिथिला मखाना का जीआई टैग किस राज्य को मिला है। साथियों जैसा कि आप जानते हैं मिथिला मखाना जीआई टैग के बारे में बात करें तो इसकी जो फुल फॉर्म है साथियों वो है जियोग्राफिकल, जियोग्राफिकल इंडिकेशन, इंडिकेशन। ये साथियों 1999 का एक एक्ट है, उसके द्वारा उस एक्ट के तहत इसको शक्तियां प्राप्त होती हैं और ये किसी भी प्रोडक्ट को दिया जाता है जो कि भौगोलिक संकेतक है एक तरह से, जो किसी पर्टिकुलर एरिया में कोई प्रोडक्ट उगता है चाहे बनाया जाता है उसको दिया जाता है, ताकि कोई अन्य कोई भी एजेंसी या कोई अन्य व्यक्ति उस प्रोडक्ट का अपने नाम से प्रयोग ना कर सके। क्लियर, इसलिए यह दिया जाता है। आप लोगों को याद रखना मिथिला मखाना जीआई टैग कहां पर, बिहार में। क्लियर, बिहार का ये जीआई टैग है, आप लोगों को याद रखना है। केंद्र सरकार ने मिथिला मखाना को जीआई टैग प्रदान किया गया है और इससे उत्पादकों को मखाना उत्पाद का अधिकतम मूल्य मिलेगा। इस फैसले से हुआ क्या, जो बिहार के मिथिला क्षेत्र के 5 लाख से अधिक मखाना उत्पादक किसान हैं उनको फायदा होगा। और मखाना जो अपने स्वाद, पोषक तत्व प्राकृतिक रूप से उगाए जाने के लिए विख्यात है। ठीक है, भारत का 90% मखाने बिहार में ही उत्पादन होते हैं, आप लोगों को याद रखना है। मखाना पानी में उगाया जाता है, पानी की एक फसल है जिसमें करीब 9.7 ग्राम प्रोटीन होता है, 14.5 ग्राम फाइबर होता है, कैल्शियम का बहुत ही अच्छा सोर्स है ये मखाना। तो आप लोगों को याद रखना है मिथिला मखाने का जीआई टैग किसको दिया गया है, तो गाइज ये दिया गया है बिहार को। क्लियर, बिहार को दिया गया है। और जीआई टैग क्यों दिए जाते हैं ये हमने डिस्कस किया। 1999 का एक्ट जो कि 2003 में लागू हुआ था, इस एक्ट के माध्यम से जीआई टैग प्रदान किए जाते हैं केंद्र सरकार के द्वारा।
ताकि उस प्रोडक्ट को कोई अन्य व्यक्ति या अन्य कोई भी राज्य, अन्य व्यक्ति, अन्य क्षेत्र, अन्य कोई एजेंसी अपने नाम से उस प्रोडक्ट को बेच ना सके। क्लियर? मतलब कोई अगर मान लो ये बिहार में मिथिला मखाना उगता है तो बिहार के ही लोग यानी कि मिथिला मखाने को यहीं के जो यहीं पर उगाया गया, मिथिला में ही जो उगाया गया है, मिथिला में जो प्रोड्यूस किया गया है, वही लोग इस मिथिला मखाने के नाम से इसको बेच सकते हैं और कोई नहीं बेच सकता है। क्लियर? तो आप लोगों को याद रखना है, मिथिला मखाने के नाम से किसी दूसरे प्रोडक्ट, प्रोडक्ट को नहीं बेचा सकता, केवल इसी को ही बेचा जा सकता है। ये आप लोगों को याद रखना है। अब ये जो कुछ बिहार के जीआई टैग जिनको मिला गया, मधुबनी पेंटिंग, कतरनी चावल या कटरानी चावल भी इसको बोला जाता है, मघई पान, सिलाव का खाजा, ये एक तरह से मिठाई है, मुजफ्फरपुर की शाही लीची और भागलपुर का जर्दालू आम। ये जो साथियों जीआई टैग हैं, ये सभी बिहार को जीआई टैग प्राप्त हुए हैं, आप लोगों को याद रखना है, बिहार के जीआई टैग है। नेक्स्ट है दार्जिलिंग चाय, ये पश्चिम बंगाल की है साथियों जीआई टैग। और पहला अगर मैं प्रोडक्ट की बात करूं, पहला प्रोडक्ट कौन सा है जिसे जीआई टैग मिला था, वो दार्जिलिंग चाय ही है। कब मिला था? 2004 में। और अभी तक लगभग 300 से अधिक प्रोडक्ट को जीआई टैग मिल चुका है। इसके अलावा टेराकोटा गोरखपुर, टेराकोटा को साथियों गोरखपुर में, गोरखपुर का ये जीआई टैग मिला है, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर को आप लोगों को याद रखना है। क्लियर? चलते हैं आगे। नेक्स्ट, ये हमारा बिहार है और बिहार का ये मैप है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसकी अगर सीमाओं की बात करें तो यहाँ पर ये उत्तर प्रदेश से इसकी सीमा लगती है, झारखंड से इसकी सीमा लगती है, यहाँ पर पश्चिम बंगाल से भी सीमा लगती है। क्लियर? और ये सभी से इसकी सीमा लगती है। यहाँ पर ये बड़ा मैप आप लोग देख सकते हैं बिहार का। क्लियर? ये हमने बिहार के बारे में बात करी, जीआई टैग्स के बारे में बात कर ली है साथियों। अब हम कुछ अपने जो ये हमारे कोर्सेज, स्मार्ट कोर्सेज जो चल रहे हैं, इनको परचेज आप लोग जरूर करें। 77% का डिस्काउंट चल रहा है साथियों, 31 अगस्त तक ये डिस्काउंट है। और डिस्काउंट के लिए आप लोगों को कोड यूज करना है E D four double zero. अगर आप missionsdm से जुड़ना चाहते हैं तो ये बहुत ही अच्छा कोर्स है आप लोगों के लिए, यूपीपीसीएस के लिए। अगर आप 2023 की तैयारी कर रहे हो, यहाँ पर आप लोगों को प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों ही फेजेस की बहुत ही बेहतरीन तरीके से तैयारी कराई जाएगी। अधिक जानकारी के लिए आप लोग हमारे इन नंबर्स पर कॉल करके पूछ सकते हैं। नेक्स्ट है समर्पण बैच। साथियों समर्पण बैच हमारे आरओ और एआरओ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप आरओ एआरओ की तैयारी कर रहे हैं तो समर्पण बैच आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा साथियों नॉलेजफुल, इन्फॉर्मेटिव और बहुत ज़्यादा मतलब आपको सक्सेस दिलाने के लिए ये साबित हो सकता है समर्पण बैच। यहाँ पर आप लोगों को प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी कराई जाएगी, साप्ताहिक मूल्यांकन भी कराया जाएगा, टेस्ट होंगे आपके weekly टेस्ट वगैरह। क्लियर? और missionsdm में साथियों आपको डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी कराई जाएगी। 77% का डिस्काउंट के लिए आप लोगों को कोड यूज करना है E D four double zero. Clear?
और अधिक जानकारी के लिए आप लोग हमारे नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं। क्लियर दोस्तों? अब देखिए, हम बात करें अगर अपने नेक्स्ट सवाल की, तो बात करते हैं पैंसठवें जो राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन की मेजबानी किस देश द्वारा की जाएगी। राष्ट्रमंडल का एक संसदीय सम्मेलन होता है साथियों, और अब की बार पैंसठवां संसदीय सम्मेलन हो, हो, हो रहा है ये। तो सबसे पहले आप लोग जानिए राष्ट्रमंडल यानी कि इसको इंग्लिश में बोलते हैं कॉमनवेल्थ। अभी गेम हुए थे ना कॉमनवेल्थ, कहां पर हुए थे जल्दी से बताइएगा आप लोगों में से कोई कौन कौन कोई भी मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कि ये कॉमनवेल्थ गेम्स कहां पर हुए थे। देखिए कॉमनवेल्थ ये राष्ट्रमंडल समूह है क्या, कॉमनवेल्थ ग्रुप्स। देखिए जो ब्रिटेन के उपनिवेश रहे हैं ना पहले समय में, ब्रिटेन के जो उपनिवेश रहे हैं वो सभी देश इसमें शामिल हैं। क्लियर? और अभी कितने देश हैं इसमें? अब टोटल अभी तक चौवन देश शामिल थे, लेकिन अब इसमें छप्पन देश हो गए हैं। दो और टोगो और गैबोन को इसमें शामिल किया गया था, तो अब छप्पन देश में हो गए हैं। तो मतलब कहने का यह है साथियों, राष्ट्रमंडल में वो सभी देश इसमें शामिल हैं जो कभी यानी कि पहले कभी ब्रिटेन के उपनिवेश रहे थे, जैसे कि भारत, ये सभी देश है ना। तो अभी इस बार पैंसठ और इसमें उन्हीं देशों से ये शामिल है और उन्हीं देशों में ये सब होता है, संसदीय सम्मेलन वगैरह। कॉमनवेल्थ भी उन्हीं देशों को, उन्हीं कॉमनवेल्थ गेम्स जो है वही देश खेल पाते हैं, तो आप लोगों को याद रखना है। अब की बार जो पैंसठवां साथियों हो रहा है ये कहां पर हो रहा है? ये हो रहा है कनाडा में। क्लियर? इसके बारे में कुछ और चीजें हम डिस्कस करें। कहां पर हो रहा है? कनाडा के हैलीफैक्स एक जगह है, यहां पर यह हो रहा है। क्लियर? कब से कब तक? 20 से 26 अगस्त तक, 20 से 26 अगस्त तक ये चल रहा है, चलेगा। 20 तारीख को शुरू हुआ था, 26 अगस्त तक ये चलेगा। और पैंसठ बार आप लोगों को नंबर भी याद रखना है, सिक्सटी फिफ्थ राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन। इस बार की अगर थीम की हम बात करें तो साथियों इसकी थीम है 2022 की जो थीम है वो inclusive, accessible, accountable and strong parliament, the cornerstone of democracy and essential for development. ये इसकी थीम है, बहुत लंबी थीम है, कोई नहीं पूछेगा आप लोगों को, पर थोड़ा सा आप लोगों को याद रखना है। क्लियर? नेक्स्ट अगर बात करें तो सम्मेलन के दौरान विभिन्न विषयों पर आठ कार्यशालाएं आयोजित हो रही हैं और भारतीय शिष्टमंडल का नेतृत्व किसके द्वारा किया जा रहा है? तो साथियों जो हमारा भारत का जो प्रतिनिधिमंडल गया है यहां पर, उनका नेतृत्व किया जा रहा है लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला जी के द्वारा। क्लियर? कनाडा के बारे में बात करें उससे पहले आप लोग पहले ये राष्ट्रमंडल के बारे में जान लीजिए। इसको कॉमनवेल्थ के नाम से जाना जाता है। इसका जो गठन होता है, इसकी स्थापना होती है साथियों उन्नीस सौ उनचास में इसकी स्थापना होती है लंदन घोषणा के तहत। ये घोषणा का नाम भी आप लोगों को याद रखना है। क्लियर? कुल सदस्य देश कितने हैं? 56 इसमें सदस्य देश हैं और इसमें लगभग वे सभी देश शामिल हैं जो पहले ब्रिटिश उपनिवेश थे, जैसे कि अभी मैंने डिस्कस किया था। संगठन का मुख्य संस्थान जो हम बात करें तो इसका जो हेडक्वार्टर वो राष्ट्रमंडल सचिवालय लंदन में है और इसकी प्रमुख कौन होती है? इसकी प्रमुख है महारानी एलिजाबेथ द्वितीय अभी फिलहाल। ये इसका लोगो आप लोग यहां पर देख सकते हैं। क्लियर?
चलते हैं आगे। ये कनाडा का मैप है, आप लोग कनाडा का मैप देख सकते हैं। उत्तरी अमेरिका का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट देश है। यहाँ पर अगर हम बात करें कि हमारे सबसे ज़्यादा भारतीय कहीं रहते हैं तो वो कनाडा में ही रहते हैं, और वो भी सबसे ज़्यादा कौन? सिख। ठीक है, सिख कम्युनिटी के लिए सबसे ज़्यादा लोग कहाँ पर रहते हैं? कनाडा में ही रहते हैं। हडसन बे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और कनाडा की जो राजधानी है वो ओटावा, ओटावा है। इसकी जो मुद्रा है वो कैनेडियन डॉलर है। ठीक है, क्लियर, कैनेडियन डॉलर इसकी मुद्रा है। और इसके अगर हम बात करें प्रधानमंत्री की तो जस्टिन ट्रूडो इसके प्रधानमंत्री हैं। क्लियर। और यहां पर आप इसकी बाउंड्री यूएसए से लगती है। ये झील क्षेत्र अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किए थे। क्लियर। ये ग्रीनलैंड हो गया यहां पर, और ये आइसलैंड हो, हो गया। यहां पर है लेब्राडोर सी। एक यहां पर एक साथियों लेब्राडोर की जो है यहां पर जलधारा बहती है। ठीक है, आप लोग में से कौन-कौन मुझे नीचे बताएगा कमेंट सेक्शन में कि जो लेब्राडोर जलधारा है, ठीक है, वो यानी कि स्ट्रीम है, वाटर स्ट्रीम लेब्राडोर, वो ठंडी है या गर्म है? जल्दी से, बहुत ही प्यारा आंसर, प्यारा सवाल है साथियों, बहुत ही जल्दी से आप लोग आंसर करेंगे। हम कुछ इंपॉर्टेंट सवालों को डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, राष्ट्रमंडल में दो नए सदस्य जोड़े गए हैं, दो नए सदस्यों को, आ, इसमें शामिल किया गया है। तो आपसे पूछा कि सबसे नवीनतम सदस्य कौन-कौन से हैं, अगर आपसे पूछ लिया जाए तो ध्यान रखिएगा, टोगो और गैबोन, ये दो नवीनतम सदस्य हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए एग्जाम में कि राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कहां पर हुआ इस बार 2022 में, तो वो हुआ साथियों बर्मिंघम इंग्लैंड में। नेक्स्ट है भारतीय ओलंपिक संघ के कार्यवाहक अध्यक्ष, ये हैं गाइज अनिल खन्ना। कार्यवाहक अध्यक्ष अनिल खन्ना, नरेंद्र बत्रा की जगह इनको, आ, शामिल, इनको जो है बनाया गया था, आप लोगों को याद रखना है। क्लियर। नेक्स्ट अगर बात करें हम तो देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय यानी यूएन का मुख्यालय कहां पर है, तो गाइज ये है न्यूयॉर्क में। क्लियर, न्यूयॉर्क। और न्यूयॉर्क कहां पर है, तो दोस्तों न्यूयॉर्क है यूएसए में। क्लियर। नेक्स्ट अगर बात करें संयुक्त राष्ट्र संघ का नवीनतम सदस्य है दक्षिण सूडान है। कितने देश हैं टोटल इसमें? 193 देश हैं। और एक सौ तिरानवेवां सदस्य अगर पूछ लिया जाए आपसे कि कौन सा है यूएन का, तो वो है दक्षिण सूडान, साउथ सूडान, एक सौ तिरानवेवां सदस्य। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र में भारत की स्थायी प्रतिनिधि साथियों ये है रुचिका कंबोज। अभी इनको जो टी एस त्रिमूर्ति हैं, टी एस त्रिमूर्ति, इनकी जगह इनको लाया गया, नियुक्त किया गया। आप लोगों को याद रखना साथियों, बहुत बहुत ज्यादा छपने वाला सवाल है ये, स्टार बना लीजिएगा आप लोग, ध्यान रखिएगा इस चीज को। आपसे ये पूछ लिया जाएगा कि संयुक्त राष्ट्र में यानी कि यूएन में भारत की स्थायी प्रतिनिधि रुचिका कंबोज को किसकी जगह नियुक्त किया गया, तो ये इनको अपॉइंट किया गया टी एस तिरुमूर्ति की जगह। क्लियर सारी बातें। चलिए नेक्स्ट हम अपना सवाल जो देखते हैं वो है भारत की पहली अंतरिक्ष वेधशाला कहां पर स्थापित होगी। गाइस बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये नीचे से ही नजर रखेगी जो धरती के चारों ओर 10 सेंटीमीटर की जो वस्तु है ना, है ना, 10 सेंटीमीटर के आकार की भी, कितना होता है 10 सेंटीमीटर, इतना होता होगा, है ना, हाँ इतना होता होगा। तो कम 10 सेंटीमीटर के आकार की भी वस्तुओं को ये देख पाएगी। और इसका जो साथियों ये जो कहां पर स्थापित करी जाएगी, तो गाइज ये की जाएगी, ध्यान रखना आप लोगों को, उत्तराखंड में। कहां पर? उत्तराखंड में इसकी स्थापना करी जाएगी, आप लोगों को याद रखना है। चलते हैं आगे। नेक्स्ट अगर इसके बारे में बात करें तो देखिए साथियों, ये धरती की परिक्रमा कर रही 10 सेंटीमीटर तक की आकार की वस्तुओं पर भी नजर रख सकती है ये। इसके अलावा भारत की पहली वाणिज्यिक अंतरिक्ष स्थितिजन्य जागरूकता वेधशाला है ये, और कहां पर? उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र में। बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है गाइज ये। ये 10 सेंटीमीटर के आकार की जो वस्तुएं हैं उनको भी, उन पर भी नजर बना रख सक, उन पर भी नजर रख सकती है ये। क्लियर। अंतरिक्ष क्षेत्र की स्टार्टअप किसने इसको बनाया है? इसको बनाया है स्टार्टअप है अंतरिक्ष क्षेत्र में, यह है दिगंतरा। दिगंतरा जो स्टार्टअप है साथियों, उसके द्वारा इसका निर्माण किया गया है। और ये जो किसी भी गतिविधि पर अंतरिक्ष में हो रही भारत की गतिविधि, उन पर नजर रख सकती है ये। उसके अलावा अंतरिक्ष मलबा जो चारों ओर, धरती के चारों ओर जो सैटेलाइट्स जो अब अनयूज्ड हैं, उन सैटेलाइट्स को, उन सैटेलाइट्स पर नजर रख सकती है, है ना। और इसके अलावा हमारी उन सैटेलाइट्स पर भी ये जो है, ताकि ये अन्य हमारी जो अभी एक्टिव सैटेलाइट्स हैं उनसे ना टकरा पाएं, इसलिए भी ये जो है, ये इसका उद्देश्य ये भी है। क्लियर। तो अब चलिए आगे चलते हैं इसके बारे में। और ये ध्यान रखना आप लोगों को कहां पर इसका निर्माण मतलब स्थापित करी जाएगी, तो गाइज ये की जाएगी उत्तराखंड में। क्लियर, आप लोगों को याद रखना कहां पर, उत्तराखंड में ये स्थापित की जाएगी। क्लियर सारी बातें। चलिए नेक्स्ट अगर बात करें हम इसके बारे में कुछ और चीज़ें हम डिस्कस करें तो उत्तराखंड की बात हो रही है तो चलिए उत्तराखंड के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए उत्तराखंड की ये मैप है साथियों, यहाँ पर इसकी राजधानी, दो राजधानियां हैं इसकी, एक तो देहरादून और दूसरी है गैरसैंण। सीएम कौन है इसके? सीएम है पुष्कर सिंह धामी और गुरमीत सिंह इसके गवर्नर हैं, आप लोगों को याद रखना है। लोकसभा सीट की बात करें तो 5 लोकसभा सीट हैं और विधानसभा सीट 70 हैं। क्लियर। 9 नवंबर को उत्तराखंड दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि साथियों वर्ष 2000 में यूपी से अलग करके उत्तराखंड का गठन किया गया था 9 नवंबर को ही। और इसका जो माणा गांव अभी फिलहाल न्यूज में था, क्यों न्यूज में था? क्योंकि यहां पर भारत का सबसे ऊंचा हर्बल पार्क का उद्घाटन किया गया है, आप लोगों को याद रखना है। ये सारी बातें हमने यहां पर डिस्कस करी उत्तराखंड के बारे में और इस वेधशाला के बारे में जो कि पहली, भारत की पहली अंतरिक्ष वेधशाला है, उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र में इसको स्थापित किया जाएगा। दिगंतरा के द्वारा इसको निर्माण किया गया है। छोटी से छोटी जो आकार की वस्तुएं हैं जो अंतरिक्ष में धरती की परिक्रमा कर रही हैं, उन पर भी ये नज़र रख पाएगी। क्लियर। अब नेक्स्ट जो है हमारे इंपॉर्टेंट सवाल जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है गाइज, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इतने इंपॉर्टेंट है ये बहुत ज़्यादा। यहाँ से आप लोगों को डायरेक्ट सवाल, छपने वाले सवाल मिलेंगे, डायरेक्ट सवाल मिल जाएंगे। क्लियर। तो देखिए काला पानी नामक विवादित स्थल ये हाल ही में न्यूज में था, कहां पर है ये? ये उत्तराखंड में है। और किस किस के बीच में विवादित है ये? ये साथियों उत्तराखंड और यानी कि भारत और नेपाल, इन दोनों के बीच में विवादित है। ये क्या विवाद है? देखिए विवाद ये है कि ये उत्तराखंड कहता है ये जो काला पानी क्षेत्र है, लिपुलेख क्षेत्र है, ये सभी नेपाल का हिस्सा है, लेकिन ऐसा है नहीं, ये हमेशा से ही भारत के पास रहा है, भारत का हिस्सा है। क्लियर। नेक्स्ट है चार धाम प्रोजेक्ट किस राज्य से संबंधित है? तो गाइस चार धाम जो प्रोडक्ट है वो, आ, प्रोडक्ट नहीं प्रोजेक्ट, ये उत्तराखंड से संबंधित है, आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट है लिपुलेख दर्रा। गाइस लिपुलेख दर्रा कहां पर है? उत्तराखंड में। मानसरोवर के लिए जो यात्रा होती है ना वो लिपुलेख दर्रे से होकर की होती है, आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट है नंद प्रयाग किन दो नदियों से मिलकर बनता है? तो गाइस ये जो नंद प्रयाग है ना ये दो नदियों से मिलकर के बनता है। एक तरफ अलकनंदा आती है और दूसरी तरफ नंदाकिनी नदी। जब ये अलकनंदा आती है इधर सीधी आती है और नंदाकिनी जब यहां से मिलती है तो इस जो प्रयाग बनता है वो बनता है नंद प्रयाग। नेक्स्ट है विष्णु प्रयाग। विष्णु प्रयाग साथियों अलकनंदा और धौली गंगा से मिलकर के बनता है। अलकनंदा तो ये आती ही है और धौली गंगा यहां से आकर के मिलती है और जो ये प्रयाग बनता है ये बनता है, ध्यान रखना, विष्णु प्रयाग। नेक्स्ट है देवप्रयाग। देवप्रयाग साथियों नीचे आकर के यहां पर अलग, एक तरफ अलकनंदा तो होती ही होती है और दूसरी आती है भागीरथी नदी, ठीक है, और भागीरथी नदी और अलकनंदा नदी जब दोनों मिलती हैं तो इसको बोला जाता है देवप्रयाग। और इसके आगे जब आगे बढ़ती हैं ये दोनों स्ट्रीम्स तो इनको बोला जाता है गंगा। गंगा नदी यहीं से आगे मिलती है, ध्यान रखना, देवप्रयाग से उत्तराखंड में। नेक्स्ट है फूलों की घाटी। अगर फूलों की घाटी की बात करें साथियों तो ये कहां पर है? ये भी उत्तराखंड में ही है, आप लोगों को याद रखना है। ये सारी बातें हमने यहां पर डिस्कस करी उत्तराखंड के बारे में बहुत ही डिटेल में। ये सभी छपने वाले सवाल, बहुत सारे कंटेंट हमने डिस्कस किए। साथियों आप लोगों को सेशन अच्छा लग रहा है तो सेशन को लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें सेशन को। क्लियर। चलिए अब नेक्स्ट जो हमारा अपना इंपॉर्टेंट सवाल है वो है कि भारत, आज के जो सवाल है ना साथियों बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। यहां से आप लोगों को प्रत्येक एग्जाम में एकदम यहां छपने वाले, चाहे आर ओ आर ओ होने वाला है आगे, ठीक है, यूपी ट्रिपल सी का जो सवाल होंगे, यूपी ट्रिपल एस सी का जो एग्जाम होगा वहां पर भी आप लोगों को छपने वाले सवाल मिलेंगे। क्लियर। देखिए यहां से सवाल डायरेक्ट मिल जाएंगे आप लोगों को। तो नेक्स्ट जो हमारा सवाल है वो भारत की पहली शिक्षा टाउनशिप, भारत की पहली शिक्षा टाउनशिप किस राज्य में बनाई जाएगी? इंपॉर्टेंट सवाल है गाइज, ये उत्तर प्रदेश में बनाई जाएगी। कहां पर? उत्तर प्रदेश में यह बनाई जाएगी। अभी हाल ही में योगी जी ने इसका प्रस्तावित कर दिया है और इसको जो ये जो ड्राफ्ट है वो भी सौंप दिया गया है। अमेरिका, यहां पर आप देख सकते हैं अमेरिका की तर्ज पर यूपी में भी बनेगी एजुकेशन टाउनशिप, सीएम योगी ने दी मंजूरी। क्लियर। इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करें तो देखिए यूपी में ध्यान रखिएगा कितनी टोटल पांच टाउनशिप विकसित होंगी, पांच टाउनशिप विकसित होंगी और अमेरिका की तर्ज पर यूपी में इनको विकसित किया जाएगा और देश की पहली एजुकेशन टाउनशिप होगी, आप लोगों को याद रखना है।
ठीक है, देश में ये पहली टाउनशिप होगी और यहाँ पर छात्रों को एक ही जगह पर सभी प्रकार की शिक्षा प्रदान की जाएगी, विभिन्न अलग-अलग प्रकार के कौशल डेवलपमेंट उनका किया जाएगा, यानी कि स्किल्ड बनाया जाएगा बच्चों को यहाँ पर। ठीक है, उनकी ट्रेनिंग प्रदान की जाएगी उनको अलग-अलग क्षेत्रों में। और ये जो प्रस्तावित करी गई है ये टाउनशिप साथियों, ये सिंगल एंट्री और मल्टीपल एग्जिट के विचार पर आधारित, यानी कि सिंगल एंट्री यहाँ पर एक मतलब एक बच्चा जब इसमें एंट्री करेगा तो उसको विभिन्न प्रकार के स्किल्स प्रदान की जाएंगी, सभी प्रकार की शिक्षा उनको प्रदान की जाएगी। तो इस तरह के ये कॉन्सेप्ट पर आधारित है, यानी कि कहने का मतलब है कोरे कागज की तरह आइए और कई हुनर लेकर के जाइए। क्लियर, उनको विभिन्न अलग-अलग तरह की उनको स्किल प्रदान की जाएंगी। ये चीज इसके लिए इंपॉर्टेंट है। और इसका फोकस क्या है टाउनशिप का साथियों? टाउनशिप का जो फोकस है वो है उच्च श्रेणी की शिक्षा, बच्चों को उच्च यानी कि स्टूडेंट्स को उच्च हाई लेवल की शिक्षा प्रदान करना, कि न केवल इनका जो उद्देश्य ये भी रहेगा कि बाहर से भी बच्चे यहाँ पर आए पढ़ने के लिए, ये भी फोकस रहेगा। अफ्रीकी देशों से, लैटिन अमेरिकी देशों से और मध्य एशियाई क्षेत्र के देशों के छात्रों पर भी इनका फोकस रहेगा कि उनको भी अट्रैक्ट किया जा सके यहाँ पर पढ़ने के लिए। क्लियर। अब इंपॉर्टेंट सवाल एग्जाम के दृष्टि से यह है कि देश की पहली नाइट सफारी इंपॉर्टेंट है, अभी हाल ही में news में था, हाल ही में इसको शुरू किया गया है। देश की पहली नाइट सफारी है, दिन में सफारी तो होती ही है, अब ये नाइट सफारी है, ये भी उत्तर प्रदेश में शुरू की गई है, आप लोगों को याद रखना है। ई अधिगम योजना साथियों, ई अधिगम योजना इसकी शुरुआत हरियाणा ने करी थी हाल ही में, जबकि सूरजकुंड क्राफ्ट मेले का आयोजन फरीदाबाद में किया गया था, आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट है गाइस, भारत का पहला अनाज एटीएम गुरुग्राम में स्थापित किया गया था। और अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय कहां पर है? आईएसए का मुख्यालय गुरुग्राम में है। ये एकमात्र ऐसा अंतरराष्ट्रीय संस्थान है साथियों, इंटरनेशनल, अ, इंस्टीट्यूट है जिसका मुख्यालय भारत में है। कहां पर? गुरुग्राम में। नेक्स्ट लकी बिल ऐप, ये भी हाल ही में news में था। ये क्यों news में था? ये साथियों केरल सरकार ने इसको लॉन्च किया है और इसका उद्देश्य है जीएसटी चोरी को रोकना। आप लोगों को याद रखना है, जीएसटी चोरी को रोकने के लिए कौन सा ऐप लाई थी केरल सरकार? Lucky bill app. Next है पंचामृत योजना, ये उत्तर प्रदेश सरकार की योजना है। क्लियर सारी बातें? चलिए चलते हैं आगे। नेक्स्ट है, हाल ही में उल्ची फ्रीडम शील्ड युद्ध अभ्यास अमेरिका और किस देश के साथ शुरू हुआ? तो गाइस ये शुरू हुआ है दक्षिण कोरिया, अमेरिका और दक्षिण कोरिया के साथ में शुरू हुआ है उल्ची फ्रीडम शील्ड युद्ध अभ्यास। बस आपको यहां पर इतना ही याद रखना है और इसके बारे में डिटेल कुछ भी याद नहीं रखना है। यहां से अगर सवाल सवाल बनेगा तो बस इतना ही बन सकता है कि उल्ची फ्रीडम शील्ड युद्ध अभ्यास किस किस देश के बीच में हुआ था। तो ये हुआ है साथियों एक तरफ अमेरिका और दूसरी तरफ दक्षिण कोरिया। ये यहां पर आप लोग दक्षिण कोरिया का मैप देख सकते हैं। ये इन दोनों के बीच में दक्षिण कोरिया और नॉर्थ कोरिया के बीच में बाउंड्री है। ये चाइना है यहां पर, क्लियर, और ये है येलो सी।
येलो सी, इधर ईस्ट सी जिसको बोलते हैं सी ऑफ जापान, यहां पर आप जापान देख सकते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को याद रखना ये मैप भी। इंपॉर्टेंट सवालों की बात कर लेते हैं। उबेर कप का विजेता कौन है? ये दक्षिण कोरिया है। और जो उबेर कप है ये किससे संबंधित है गाइस? ये बैडमिंटन का एक टूर्नामेंट है। क्लियर। नेक्स्ट है पिच ब्लैक युद्ध अभ्यास कहां पर होगा? ऑस्ट्रेलिया में यह होगा पिच ब्लैक, भारत भी इसमें भाग लेगा। नेक्स्ट है दक्षिण कोरिया के नए राष्ट्रपति ये हैं यून सुक योल। नेक्स्ट वोस्टोक 2022 का आयोजन कहां पर होगा? तो वोस्टोक 2022 का आयोजन ये गाइज ये होगा रूस में, और यहां पर भारत और चीन दोनों ही देश इसमें भाग लेंगे, ठीक है। रिम्पैक ये हवाई द्वीप में यानी कि अमेरिका के हवाई द्वीप में होगा, हो रहा है, और रिम्पैक यहां पर होता है ये। और जो है इसके अलावा नेवी का सबसे बड़ा एक्सरसाइज है, आप लोगों को याद रखना, सबसे बड़ी एक्सरसाइज है नेवी की रिम्पैक। वज्र प्रहार किन देशों के बीच होती है? तो गाइज वज्र प्रहार जो है अमेरिका और भारत के बीच में होती है। और उसी प्रकार जो युद्ध अभ्यास है ये भी भारत और अमेरिका के बीच में एक एक्सरसाइज है, आप लोगों को याद रखना है। <coughs> ये सारी बातें हमने यहां पर डिस्कस करी इंपॉर्टेंट सवालों के साथ में। चलते हैं आगे। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है साथियों वो है कि भारत की पहली, ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है साथियों, छपने वाला सवाल है। आज मैं कह रहा हूं देखो आज के जितने भी सवाल है ना बहुत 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 इंपॉर्टेंट है सारे ही सवाल। भारत की पहली हाइड्रोजन ईंधन सेल बस का शुभारंभ कहां पर किया गया है? तो ये किया गया साथियों पुणे में। आप लोगों को याद रखना ये बस है zero emission fuel cell bus, यानी कि हाइड्रोजन से सर चलेगी ये साथियों। इसमें फ्यूल के तौर पर प्रयोग किया जाएगा हाइड्रोजन और एयर को, और इसमें जो है पानी वाई बाई प्रोडक्ट के रूप में पानी ही निकलेगा, कोई कार्बन वगैरह कोई उत्सर्जन नहीं होगा, बिल्कुल भी इससे पॉल्यूशन नहीं होगा। आप लोगों को याद रखना है। किसने बनाया है इसको साथियों? इसको बनाया सी एस I R ने और के पी I T ने, इनके द्वारा इसको डेवलप किया गया है। देश की पहली स्वदेशी हाइड्रोजन ईंधन सेल ये बस है। आप लोगों को इन सारी चीज़ों को याद रखना है। बाकी चीज़ मैंने आपको बताई दी है कि इसमें हाइड्रोजन और वायु का इस्तेमाल किया जाएगा फ्यूल के रूप में, <coughs> और बस से केवल पानी का ही प्रवाह होगा, यानी कि किसी भी प्रकार का कोई भी प्रदूषण नहीं होगा, पूरी तरह से ये पर्यावरण अनुकूल है, आप लोगों को याद रखना है। यहां पर आप लोग देख सकते हैं के पी I T और council of scientific, scientific and industrial research यानी कि सी एस I R के वैज्ञानिकों ने भारत की पहली स्वदेशी हाइड्रोजन ईंधन सेल बस को किया विकसित। ये जो है साथियों डीजल की तुलना में ये अधिक दक्ष है और ये परिचालन लागत भी इसकी यानी ऑपरेशनल कॉस्ट भी इसकी बहुत ही कम है। तो आप लोगों को याद रखना ये सारी बातें। इंपॉर्टेंट सवालों के बारे में डिस्कस कर लें। देखिए भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? तो गाइज भविष्य का ईंधन हाइड्रोजन को कहा जाता है। हाल ही में भारत की पहली डबल डेकर, डेकर लिखा है मैंने ये, डेकर लिखना है इसको, डेकर गलती से लिख गया है, क्लियर। भारत की पहली double decker AC electric bus का शुभारंभ कहां पर किया गया? तो गाइज ये किया गया है मुंबई में।
भारत का पहला हाइड्रोजन द्वारा संचालित ई वाहन यह है Mirai car. Biomass hydrogen plant ये खंडवा मध्य प्रदेश में साथियों ये आ, बनाया गया है। खंडवा बायोमास हाइड्रोजन प्लांट का शुरुआत कहां पर की गई? खंडवा में। नेक्स्ट, भारत की पहली मेडिकल सिटी इंद्रायणी है, इसका नाम, और पुणे में ये स्थापित की गई है। बायोमास सीएनजी प्लांट इंदौर में। तो ये सारी बातें आप लोगों को याद रखना है साथियों। ये था आज का डिस्कशन। अब ये आज का सवाल जिसको नीचे आप लोगों को कमेंट सेक्शन में आंसर करना है। देखिए आप लोगों को वीडियो पॉज करिए दो मिनट के लिए, इस सवाल को अटेम्प्ट करिए, नीचे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर करिए। क्लियर? चलते हैं आगे। चलिए अब देखिए क्विक रिवीजन कर लेते हैं साथियों कल का 23 अगस्त 2022 का। क्लियर? पहला जो सवाल है वो है, संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रतिवर्ष धर्म या विश्वास के आधार पर हिंसा के कृत्यों के पीड़ितों की स्मृति में अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? 22 अगस्त को। नेक्स्ट है, यूरोपीय क्लब टूर्नामेंट यूईएफए की महिला चैंपियंस लीग खेलने वाली पहली भारतीय फुटबॉलर कौन बन गई है? तो गाइस ये बन गई है मनीषा कल्याण। नेक्स्ट है, ब्रिटेन में यूपीआई के जरिए पेमेंट करने के लिए National Payments Corporation of India NPCI ने किसके साथ समझौता किया है? पे एक्सपर्ट के साथ में। Right answer A. Next है, हाल ही में मत्स्य सेतु ऐप में online market place feature launch किया गया है, इसका क्या नाम है? तो गाइज इसका नाम है एक्वा बाजार। क्लियर? नेक्स्ट है, हाल ही में ग्रामीण आजीविका पार्क स्थापित करने की घोषणा किस राज्य द्वारा की गई है? तो गाइज ये की गई है किसके द्वारा? छत्तीसगढ़ के द्वारा। नेक्स्ट है, हाल ही में नमस्ते योजना का शुभारंभ किस मंत्रालय के द्वारा किया गया है? तो गाइज ये किया गया है सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय, और इसके अलावा जो दूसरा मंत्रालय है वो है आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय। क्लियर? तो right answer B, sorry D, B और सी दोनों ही इसके आंसर हैं। नमस्ते योजना के बारे में आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट है, हाल ही में महिला पुलिस का 10वां राष्ट्रीय सम्मेलन कहां पर आयोजित किया गया है? तो गाइज ये किया गया है कहां पर? शिमला में। क्लियर सारी बातें? Right answer A. Next है, हाल ही में आत्मनिरीक्षण सशस्त्र बल न्यायाधिकरण राष्ट्रीय संगोष्ठी का उद्घाटन कहां पर किया गया है? यह किया गया है गाइज नई दिल्ली में। नेक्स्ट, अंडर 20 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2022 में गोल्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बन गई है? तो ये बन गई है अंतिम पंघल। क्लियर? नेक्स्ट, हाल ही में चंडीगढ़ अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का नाम बदलकर किस स्वतंत्रता सेनानी के नाम पर रखा गया है? शहीद भगत सिंह के नाम पर रखा गया है। आप लोगों को याद रखना है। तो गाइज ये तो थी आज की डिस्कशन। और चलिए अब मैं अपने इन कोर्सेज के बारे में थोड़ा सा आप लोगों को बता देता हूं। इन्फॉर्मेशन ये है कि हमने जो है हमारे स्मार्ट कोर्सेज चल रहे हैं missionsdm 2.0 और यूपी आर ओ ए आर ओ के लिए समर्पण बैच। तो गाइज आप लोगों के लिए 77% यानी 77% का बहुत ही भारी भरकम डिस्काउंट चल रहा है और अगर आपको ये डिस्काउंट चाहिए तो आप लोगों को कोड यूज करना है E D four double zero. Clear? और अधिक जानकारी के लिए आप लोग हमारे इन नंबर्स पर कॉल करके भी जानकारी हासिल कर सकते हैं। missionsdm के तहत साथियों आप लोगों को uppcs की फुल प्रिपरेशन कराई जाती है तीनों ही फेजेस की, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू। प्रीलिम्स में भी साथियों आप लोगों को पेपर वन, पेपर टू दोनों ही पेपर्स की आप लोगों को तैयारी कराई जाती है और यहाँ पर आप लोगों को क्लास नोट्स मिलेंगे, पीडीएफ अवेलेबल होगी, डेली बेसिस पर आप लोगों के इवेल्युएशन होंगे, मतलब टेस्ट आप लोगों के लिए लिया जाएगा। मेंस में आप लोगों के लिए साथियों, आ, यहाँ पर डेली आपके लिए आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कराई जाती है और मेंस का आप लोगों को जनरल हिंदी के अलावा एसे राइटिंग प्रैक्टिस भी कराई जाएगी और G S one, G S two, G S three, G S four चारों पेपर्स की तैयारी आप लोगों को एक्सपर्ट फैकल्टीज के द्वारा कराई जाती है साथियों। यहाँ पर अगर मैं मीडियम की बात करूं साथियों तो ये बाईलिंगुअल बैच है, चाहे आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हों या फिर इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हों, तो दोनों के लिए ये इंपॉर्टेंट है। समर्पण बैच के बारे में बात करूं साथियों मैं, तो समर्पण बैच आरओ और एआरओ की प्रिपरेशन के लिए है। ये तीन सौ घंटे का स्मार्ट प्रोग्राम आप लोगों के लिए बनाया गया है। प्रतिदिन दो लाइव क्लासेज और रिकॉर्डेड क्लासेज यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएंगी। एक्सपर्ट फैकल्टीज़ के द्वारा आप लोगों को यहाँ पर प्रिपरेशन कराई जाएगी और आप लोगों को डेली यानी कि साप्ताहिक मूल्यांकन भी कराया जाएगा और ये बैच भी बाईलिंगुअल है। सतहत्तर परसेंट का जो डिस्काउंट चल रहा है भारी भरकम, वो डिस्काउंट अगर आप, आप, आपको चाहिए तो ये वाला कोड दोनों ही कोर्सेज के लिए आप लोगों को यूज करना है। आप लोगों को simply E D four double zero लिखना है कोड के रूप में और आप लोगों को सेवेंटी सेवन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। अब अगर बात करें ये बैच कब से शुरू हो रहे हैं, तो देखिए दोनों ही बैच साथियों ये पाँच सितंबर से शुरू हो रहे हैं। क्लियर? और जो ये डिस्काउंट है ये साथियों इकतीस अगस्त तक ही अवेलेबल है। क्लियर सारी बातें? चलिए और अधिक जानकारी के लिए आप लोग हमारे नंबर्स पर कॉल करके भी पूछ सकते हैं। साथियों ये तो थी आज की डिस्कशन। अब आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए आपकी कोई भी क्वेरी हो। इसके अलावा आपको हमारा सेशन कैसा लगा ये भी आप लोग एक प्यारा सा कमेंट नीचे डालेंगे। सेशन अगर अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, शेयर नहीं किया है तो शेयर भी कर दीजिए। क्लियर? और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए इसी की इसी प्रकार इसी तरह इसी के साथ में हम वीडियो को एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए thank you, thank you so much.